Guys welcome to psych Awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो काफ़ी तीन चार दिन बाद वीडियो आ रही है क्योंकि मैं कहीं बाहर था इसलिए वीडियो नहीं बना सका। तो कल से कंटिन्यू वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज आई हुई है, तो चैनल पर रेगुलर बने रहना। कल से आपको वैकेंसी देखने को मिल जाएंगी काफ़ी ज़्यादा। अभी जो वैकेंसी की बात करने वाले हैं ये सभी स्टेट में आने वाली है। एक नया प्रोग्राम आया है सभी स्टेट के लिए। उस प्रोग्राम का नाम है आपका, आपके स्टेट में स्टेट AIDS CONTROL SOCIETY होती है जो नैको के अंडर, नेशनल AIDS CONTROL SOCIETY के अंदर आती है। तो उसके अंदर वैकेंसी आपकी आएगी। एक प्रोग्राम है आपका दिशा, ये एक नया प्रोग्राम लॉन्च हुआ है आपका इस सभी के सभी ऑल इंडिया में जितने भी स्टेट है सभी में दिशा। जो दिशा प्रोग्राम है वो स्टेट एड्स सोसाइटी के अंदर है और इसमें मल्टीपल पोस्ट रिलीज हो रही है सभी स्टेट में। तो आप इसकी क्वालिफिकेशन देख लेना कि इसमें क्या-क्या चाहिए और आप सभी फॉर्म इसमें भर पाओगे। जो पहली पोस्ट है वो है क्लस्टर प्रोग्राम मैनेजर सीपीएम। सारी पोस्ट जो है वो ऑफिसर्स लेवल की है और सभी की पोस्टिंग जो होगी वो, अ, डिस्ट्रिक्ट के हॉस्पिटल्स में होगी। इसमें मैक्सिमम चाहिए फिफ्टी ईयर। फिर है क्लिनिकल सर्विस सीएसओ, इसमें चाहिए फोर्टी फाइव ईयर। उसके बाद है DMD data monitoring and documentation officer, maximum age चाहिए फोर्टी फाइव ईयर इसमें। तो और ये सभी के स्टेट में आएंगी। और अभी जो जिस स्टेट में आई है उसकी जो लास्ट डेट है वो है तेरह जनवरी, ठीक है। तो आप आज दस हो गई है, आप लोग आज या कल में ही फॉर्म भेज देना, आपका फॉर्म जो है जल्दी पहुंच जाएगा। फॉर्म को पहुंचने का जो एड्रेस है वो पैरा नंबर वन में एड्रेस मेंशन है, आप इसको चेक कर लेना। बाकी वीडियो में क्वालिफिकेशन क्या है, पे क्या मिलेगी बता देता हूँ आपको। आप सभी के स्टेट में आने वाले हो तो आप सभी का काम आएगी ये वीडियो। जो पहली पोस्ट है cluster programme manager CPM, number of position चार है, जो कैटेगरी में डिवाइड है और सैलरी इसमें मिलेगी fifty four thousand three hundred. फिर है clinical service officer CSO, इसमें भी चार पोस्ट है और इसमें पे है forty six thousand eight hundred. उसके बाद है DMD data monitoring and documentation officer, इसमें भी चार पोस्ट है और इसमें पे thirty seven thousand five hundred. ये तीनों ऑफिसर्स लेवल की पोस्ट है। और ये जो रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन यहाँ पे कहाँ से है, ये आपका है Punjab state AIDS control society से। तो ये मैंने कहा था, देखो दिशा प्रोग्राम लिखा है यहाँ पे, दिशा। तो एच आई वी एड्स के अंदर नया प्रोग्राम लॉन्च हुआ है आपका दिशा प्रोग्राम, उसके अंदर रिक्रूटमेंट अभी फिलहाल में निकल रही है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन की। जब भी जो भी पंजाब, पंजाब स्टेट कैंडिडेट है वही इस फॉर्म को भर पाएंगे, बट बाहर वाले देख लेना क्योंकि उनके स्टेट में भी आने वाली है। बाकी जो पंजाब के बच्चे हैं, जो पंजाब के कैंडिडेट हैं, अ, वो क्या करेंगे, वो पैरा नंबर वन चेक कर लेना, इसमें एड्रेस लिखा हुआ है, इस एड्रेस में आपको तेरह जनवरी तक फॉर्म अपना सेंड कर देना है, ठीक है। और डॉक्यूमेंट वगैरह लगा के भेजने पड़ेंगे। इसमें अपना, अ, एप्लीकेशन फॉर्म प्लस सीवी, सारे टेंथ ऑनवर्ड्स जितने भी डॉक्यूमेंट है सब लगा के भेज देना फॉर्म। अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन क्या रहेगी इसकी, और देखो फॉर्म कैसे भेजना है। फॉर्म आप, आपको स्पीड पोस्ट करना है, ठीक है। अ, ईमेल मत करना, ईमेल करोगे तो रजिस-, अ, कैंसिल कर देंगे। और क्या चार्ज, और इसमें रिटर्न टेस्ट नहीं होता।
मैक्सिमम चांस है कि आपका इंटरव्यू हुई इस पोस्ट में होगा। साथ में कंप्यूटर टाइपिंग भी आपकी इसमें देखी जाएगी। जो लास्ट वाली पोस्ट डाटा मॉनिटरिंग वाली, उसमें कंप्यूटर टाइपिंग होगी, कंप्यूटर की पोस्ट है, टी ए डी ए नहीं मिलेगा कुछ भी। क्वालिफिकेशन की बात करते हैं, जो मेन है हम उसकी बात कर लेते हैं। तो सी पी एम सबसे ऊपर की पोस्ट है जिसमें सैलरी फिफ्टी फोर थाउजेंड है, उसमें क्वालिफिकेशन क्या चाहिए? आपने बैचलर डिग्री कंप्लीट करी हो अपनी मेडिकल और अलाइड साइंस में, या फिर मास्टर्स करा हो आपने हेल्थ केयर में और सोशल साइंसेज में। सोशल साइंसेज में बहुत सारे सब्जेक्ट आते हैं, मैं बार बार बता चुका हूँ, सर्च कर लेना गूगल में, या फिर मास्टर्स करा हो psychology में, एपिडेमियोलॉजी में, स्टेट में, पॉपुलेशन साइंस में, तो फॉर्म फिल कर पाओगे। साथ में एक्सपीरियंस इसमें चाहिए होगा, थ्री ईयर एक्सपीरियंस चाहिए आपको अगर आपने मास्टर्स डिग्री कंप्लीट की है अपनी किसमें, health care management administration applied epidemiology. और पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए आपको अगर आपने अपना बैचलर करा है अपना किसमें, अलाइड साइंसेस में psychology आती है, या फिर मास्टर्स करा है अपना psychology वगैरह में, तो इसमें भी पाँच, तीन से पाँच साल का एक्सपीरियंस आपको चाहिए होगा सी पी एम की पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए। और ये पोस्ट जो है वो कॉन्टैक्ट पर है, बट इनका कॉन्टैक्ट ख़त्म नहीं होता, ये आपके हर साल जो है वो रिन्यूअल होती रहती है, ठीक है। तो आप एक साल काम करोगे उसके बाद फिर रिन्यूअल हो जाएगी, फिर रिन्यूअल हो जाएगी, और सिक्सटी ईयर तक पोस्ट रिन्यूअल होती रहती है, पेमेंट इंक्रीमेंट होता रहेगा, प्रमोशन भी होते रहेंगे। तो एक तरह की परमानेंट पोस्ट इसको समझो, ठीक है। और क्या काम करना है वहाँ पे लिखा है। अगली पोस्ट है सी एस ओ की। सी एस ओ में भी वही आपके सब्जेक्ट है, आप सब्जेक्ट पढ़ लेना, मैं वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी नहीं तो। तो वही psychology, एपिडेमियोलॉजी, सोशल साइंसेस और कौन सा है आपका M S W, public health, ये आपके पास होने चाहिए। और इनके साथ आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर आप, आपने public health management health care में काम किया, मास्टर्स करा तो एक साल का एक्सपीरियंस, और psychology में स्टडी की है या फिर स्टेट में या फिर सोशल साइंस में, तो आपको तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए क्लिनिकल सर्विसेज ऑफिसर बनने के लिए डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स में। मैक्सिमम एज फोर्टी फाइव ईयर चाहिए इसमें। अगली जो पोस्ट है वह डी एम डी ओ, इसमें कंप्यूटर टेस्ट भी आपका होगा डाटा मैनेजमेंट में, इसमें भी सेम क्वालिफिकेशन है और जो मैंने आपको बताई है अभी वही सेम क्वालिफिकेशन इसमें होगी, ठीक है। तो क्वालिफिकेशन इसमें भी सेम रहेगी, इसमें भी मैक्सिमम कितनी है फोर्टी फाइव ईयर तक आप इसमें फॉर्म फिल कर पाओगे। तो बाकी एप्लीकेशन फॉर्म इन्होंने दिया नहीं है, तो एप्लीकेशन फॉर्म भेजने की ज़रूरत भी नहीं है। इसमें क्या करना है, आप इसे पढ़ लेना एक बार पीडीएफ को। आप अपना सीवी लगाना सबसे पहले, तो क्या लगाओगे, सबसे पहले अपना सीवी लगाओगे, प्लस अपना टेंथ ऑनवर्ड और अपने twelfth onwards plus UG plus PG और प्लस एक्सपीरियंस, ठीक है। इन सभी कोई फोटोकॉपी को सेल्फ अटेस्ट करके सीरीज वाइज लगाना है, उसके ऊपर सीवी लगाना और सीवी को सेल्फ अटेस्ट करना, साथ में फॉर्म भेज देना मेंशन एड्रेस पर तेरह जनवरी तक फॉर्म आपका पहुंच जाना चाहिए। तो आप कल परसों में फॉर्म भेज देना, स्पीड पोस्ट कर देना, पहुंच जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी लास्ट वाली पोस्ट के लिए आपका इंटरव्यू, इंटरव्यू सभी पोस्ट में है, उसके बाद आपका फॉर्म शॉर्ट लिस्टेड होगा, देन आपको कॉल आएगी। तो आप सभी के स्टेट में आपको ये वैकेंसी बहुत जल्द देखने को मिल जाएंगी। आप सभी अपने स्टेट की जो भी आपका स्टेट है, यूपी, राजस्थान, जो भी आपका स्टेट है, आप वहाँ की वेबसाइट चेक कीजिए। जैसे यूपी की है UP state AIDS control society, U P S S C S. ऐसे राजस्थान की होगी Rajasthan state AIDS control society, ऐसे हरियाणा की होगी Haryana state AIDS control society. तो अपनी अपनी वेबसाइट चेक करना अपने स्टेट की, वहाँ पर आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएंगे सभी पोस्ट के लिए। Counsellors, A N M, staff nurse, C S O, C P M, D M D O, बहुत ज़्यादा पोस्ट आ रही है इनके अंदर अभी नेको के अंदर जो सब डिपार्टमेंट है, तो सभी में अप्लाई कर लेना। बाकी कोई क्वेरी हो तो कमेंट में पूछ लेना। बाकी वीडियो को लाइक करो, वीडियो को शेयर करो। जल्द मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.